अपने घर को हमेशा विवस्थित और साफ सुतरा रखने के लिए हर चीज का एक फिक्स प्लेस बनाईए जैसे कि यहाँ पे देखी यह मेरे दीदी का घर है उनके कुछ आइडियाज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ तो वहाँ पे यह इस तरह से एक औरगनाईजर में उनके जो भी टीवी या एसी के रिमोट हैं सब एक साथ यहाँ पे रखती हैं जिससे की लेने में आसानी होती है और हमें चीजों को ढूनना नहीं परता है साथ ही वो घर में बहुत जादा चीजों को जैसे सजाने वाली चीजे होती हैं सो पीसे सोते हैं उन्हें रखना प्रिफर नहीं करती हैं आप भी आपके घर में मिनिमम चीजे रखे सजाने की क्योंकि बहुत सारी चीजे जब हम रखते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी लगती है और उसकी डस्टिंग करने में हमारा काफी सारा टाइम चला जाता है इसलिए घर में कभी भी जब आपको घर वेल ओगनाईज चाहिए तो मिनिमम चीजे ही आप सजाए छोटी-छोटी दो-चार चीजे ही रखे जिससे आपका घर स्पेशियस भी लगेगा और देखने में भी सुन्दर लगेगा घर को सुन्दर बनाने के लिए आप आपके घर में ग्रीनरी अट करें ऐसे प्लांट लगाए जिसका लो मेंटेनेंस लगता हो रोज हमें उसमें पानी नहीं डालना हो इंडोर प्लांट हो या आउट्डोर प्लांट हो इस तरह के प्लांट लगाएं कि जो अपने घर के एर को प्यूरिफाई करें और उसमें हमें ज़्यादा टाइम भी नहीं देना पड़ें और देखने में भी लुक अच्छा आए, लो मेंटेनेंस वाले काफी सारे प्लांट होते हैं, सीजनल प्लांट होते हैं, जो सीजन वाइस चलते हैं, तो उस तरह का प्लांट अगर हम अपने घर में लगाते हैं, तो उससे हमारे घर का लुक भी बहुत सुन्दर हो जाता है, और ग्रीनरी तो हमेशा आखों को सुकून देती है, तो ग्रीनरी को जरूर हमें हम अपने घर को अच्छे से और्गनाईज करने के लिए हमें कभी न कभी थोड़ा बहुत इंवेस्मेंट भी करना पड़ता है जैसे कि इस तरह के बास्केट मार्केट में बहुत सारे आते हैं काफी अच्छे होते हैं थोड़े से कॉसली होते हैं तो सालो साल चलते हैं और इस तरह के बास्केट काफी यूज में भी आते हैं जैसे कि ये बास्केट देखिए हैं इसमें आप कोई भी चीज अच्छे से इसमें और आप जल्दबाजी में हैं तो ऐसे भी अगर रख देंगे तो चीजे दिखके नहीं आएगी आपका घर अविवस्चित नहीं लगेगा और अगर आप रेंटल अपार्टमेंट में रहते हैं तो इस तरह के औरगनाइजर काफी काम आते हैं इस तरह के औरगनाइजर में आप चीजों को रखके जिससे कि आपके space भी ज़्यादा best नहीं होगा और चीजे भी आपकी बहुत अच्छे से organize रहेंगी हम औरतों का maximum time kitchen में निकल जाता है और kitchen में अगर हम थोड़ा smartly work करें तो हम काफी सारा अपना time बचा सकते हैं cooking के time ही हम अपना काफी सारा time बचा सकते हैं जैसे कि cooking करते समय आपके जो भी जरूरत की चीजे होती हैं उसे आप आपके cooking के platform और gas store के nearby में ही रखे कि जिसके लिए आपको यहाँ वहाँ बार बार जाना नहीं पड़े जैसे कि यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे organize कर रही हूँ दीदी के platform पे जो भी तेल के item होते हैं तेल, घी, जो भी चीजे हमें cooking के दोरान लगती हैं वो सब चीजे मैं यहाँ पे set कर रही हूँ साथ ही उनके जो यह mug है, cup है, चाय कॉफी बनती रहती है तूसे भी मैं यहाँ set कर रही हूँ साथ मैं यहाँ पे उन्होंने इस तरह से कारपेंटर से बोल के जब वो उनका घर का काम चल रहा था तो इस तरह से यह बनवा लिया है, बड़ा सुन्दर सा एक study सा यह इस तरह से उडन का है, जिसे आप हटा के अच्छे से clean भी कर सकते हैं तो इस पे यह अपना tissue roll हुआ, जो भी चाकू छूड़ी यह सब चीजे हमें लगती है यह सब चीजों को यहाँ पे set कर रहे हैं और साथ ही चमच के जो spoon holder होता है उसे यहाँ पे set कर दे रही हूँ तो इस तरह से जब यह सब चीजे यहाँ नजदीक में gas store के पास रहता है तो फटा-फट हमारा cooking होता है और चीजे organized भी रहती है और देखने भी सुन्दर लगता है, साथ ही यहाँ पे छोटा सा एक planter add कर रही हूँ greenery से हर कोना खुबसूरत हो जाता है कभी भी जब हम मसालों को या कोई भी चीजों को kitchen के item को organize करने के लिए, set करने के लिए kitchen के इस तरह के section का use करते हैं तो एक level का अगर सभी चीजों को रख देते हैं तो चीजे हमें समझ में नहीं आती, पीछे क्या है तो इस तरह से आप ladder का use कर सकते हैं यह देखिए, market में बहुत सारे ladder आपको Amazon Flipkart पे मिल जाएगा लेकिन यहाँ पे मेरी दीदी ने इस तरह से carpenter से यह wooden का ladder बनवा लिया है काफी सुन्दर सा उन्होंने बना के दिया है और उसमें इस तरह से spices जो भी होते हैं, मसाले होते हैं जो भी चीजे हमें रखना हो आराम से उसमें रख सकते हैं और कभी भी मसालों को या कोई भी जो भी kitchen के item होते हैं उसे रखने के लिए इस तरह के transparent plastic के हो या glass के हो इस तरह के जार का use जब हम करते हैं तो काफी easily हमें चीजे दिख जाती हैं हमें visible रहती हैं और आराम से हम चीजों को ले सकते हैं अगर हमारे kitchen में कोई नया भी बंदा आ रहा है काम करने तो उसे भी हमें मतलब आके देना नहीं पड़ता है चीजों को आराम से वो खुद भी ले के चीजों को अच्छे से cooking कर सकता है और इस तरह से जब हम देखिए इस तरह से ladder पर रख देते हैं तो पीछे कौन सी चीज रखी है वो भी बहुत अच्छे से हमें दिखता रहता है नहीं तो पीछे के item हमें दिखते नहीं हैं तो घर को और kitchen को अच्छे से organize करने के लिए इस तरह के जब हम ideas लगाते हैं तो काफी सारा हमारा time भी safe होता है और हमें हमारा kitchen और घर देखने में भी सुन्दर और organize लगता है Mostly हम सभी का घर कपडों से ही disturb हो जाता है कपड़े अगर हम अच्छे से नहीं विवस्थित रखे तो कपडों से ही disturb होता है जैसे कि इस तरह से press के जो कपड़े होते हैं उसे आप इस तरह से अलग करके basket में करके रखे जब भी आपको कपड़े press वाले को देना हो तो उसमें से आप लेके दे सकते हैं साथ ही laundry के लिए भी जो machine में कपड़े लगाने हो उसे आप इस तरह से अलग से एक basket बना के रखे उसमें गंदे कपड़े आप जमा करके रखे इस तरह से भी रखने पे हमारा घर आधा तो इसी तरह से organize और विवस्थित हो जाता है हमारे जो महेंगे साड़ी हुए या dress हुए कपड़े होते हैं वो अकसर बहुत जल्दी खराब हो जाते हैं अगर हम सभी महेंगे कपड़ों को जो भी heavy, embroidery या work वाले होते हैं एक साथ रखते हैं तो वो उसमें उलज के, फस के बहुत ज़्यादा खराब हो जाते हैं उसे आप set करने के लिए साड़ी हुए या आपके अच्छे भारी वाले dress हुए इस तरह के organizer का use करें इस तरह के organizer बहुत ही अच्छे होते हैं बहुत ही useful होते हैं इस तरह से transparent सा होता है और उसमें आप अच्छी तरह से साड़ीों को dressों को set करके रख सकते हैं और transparent होने की वज़े से जब भी हमें जरूरत होती है तो बहुत ही आसानी से हम उपर से ही देख के वो वाले कपड़े को निकाल के उसे use कर सकते हैं और जहां भी रख देते हैं काफी कम space लेता है और अलग-अलग होने की वज़े से जो heavy हमारे कपड़े होते हैं तो एक दूर सरे में उलच के उसके work खराब नहीं होते हैं तो इस तरह के organizer का use करके हम अपने कपड़ों को lifetime मतलब अच्छे long time तक हम उसे अच्छे से समाल सकते हैं और उसका use कर सकते हैं जब भी आप monthly grocery shopping करके लाएं तो मसालों को जो dry fruits होते हैं उन सब चीजों को कोशिस करें कि fridge में ही रखे, fridge में ही जगा बना के अच्छे से organize करके रखे, अगर हम fridge में रखते हैं तो आप देखेंगे कि 6 से 7 मेहना भी आराम से वो चल जाते हैं बिल्कुल वो खराब नहीं होते हैं अगर हम बाहर रखते हैं तो बहुत जल्दी ही खराब हो जाते हैं और साथ ही जो इस तरह के packets होते हैं जो packets से ही हम direct चीजों को लेते हैं खोलते हैं तो खोलने के बाद वो उसमें हवा लगने का और खराब होने का chance जादा हो जाता है तो उसे आप इस तरह से clip लगा के और उसे एक साथ एक जगा पे रखें जिससे की आसानी से जब भी हमें उस चीज की जरूरत होती है तो हम उस section में से निकाल के उसे ले सकते हैं और उसका use कर सकते हैं और इसी खोले हुए भी चीजों को clip लगा के अगर हम freezer में रखते हैं तो काफी time तक ये भी चल जाते हैं अगर खुले हुए packets को हम बाहर रखते हैं तो बहुत ही जल्दी वो खराब होने के chance हो जाते हैं और काफी सारा हमारा wastage हो जाता है और यहाँ पर देखिए मेरी दीदी ने काफी सारा थंडी के मौसम में जो हरे मटर होते हैं उसे छील के इस तरह से store करके रखा है साथ से आठ मैना आराम से चल जाएगा इस तरह से मैंने भी आप लोगों को पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि इस तरह से जब हम मटर को चील के store करके रखते हैं तो काफी time तक हमारे मटर वैसे ही रह जाते हैं हमें market से frozen मटर लाना नहीं पड़ता है मेरे channel पे मैं आप लोगों के साथ खोशिस करती हूँ कि कुछ ऐसे ideas share करूँ जिससे आपके जो भी काम है वो आसान हो सके और आप लोगों को कुछ नए ideas मिल सके तो यहाँ पे देखिए मेरे दीदी के घर में जो furniture का काम हुआ है उसमें से कुछ-कुछ चीजे ऐसी है जो मुझे बहुत अच्छी लगती है बहुत ही जादा useful लगी तो वही मैं आज आप लोगों के साथ share कर रही हूँ इस वीडियो में तो यहाँ पे देखिए इनके bedroom का ये door के पीछे का section है जो कि बहुत ही मतलब पतला सा था वहाँ पे मतलब ऐसे सोचने जाए तो कुछ भी हम नहीं कर सकते थे लेकिन यहाँ पे देखिए इस तरह से इन्होंने place को बहुत अच्छी तरह से utilize किया है इस जगा पे इस तरह से ये लंबा सा एक section बना लिया है wardrobe type का जिसमे ये अपनी जो भी अपनी बेटी का और अपना जो भी उनके cosmetic हुए rubber band हुए जो भी ladies item होते हैं ये सब इसमें अच्छे से organize करके रखती हैं इस तरह से देखिए बहुत ही अच्छे से इनका ये place utilize हो गया है और चीजों को अच्छे से organize करने के लिए उनको बहुत ही आप लोगों के लिए कुछ useful होगा उसी के साथ देखिए यहाँ पर ये भी एक section मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा बहुत ही useful लगा वो भी मैं आप लोगों के साथ share कर रही हूँ यहाँ पर इनका ये kitchen का section है जो passage होता है और kitchen के section का जो entrance होता है वहाँ पर छोटे-छोटे wall होते है सभी के kitchen में अक्सर ऐसा ही होता है तो यहाँ पर जो भी furniture वाले interior designer थे उन्होंने देखी यहाँ पर भी इस place को बहुत अच्छे से utilize किया है एक wall के section पर इस तरह से उन्होंने ये crockery unit बना दिया है बहुत tall सा इस तरह से एक लंबा सा unit आया है जिसमें बहुत ही अच्छे से आप जो भी crockery हो उसे अच्छे से set कर सकते हैं तो इस तरह के place हमारे ऐसे west ही हो जाते हैं लेकिन इसे हम अच्छी तरह से utilize कर सकते हैं और काफी सारा हमारा section मिल जाता है हमें घर में अपनी चीजों को organize करने के लिए तो उपर की तरह इस तरह से glass door है जो की transparent सा है देखने को मतलब मिल रहा है सामने सामने और नीचे की तरह इस तरह से छोटा सा section है जिसमें आप जो भी चीज आपको set करना हो उसे रख सकते हैं तो देखने में भी काफी सुन्दर लग रहा है look wise भी आप देख सकते हैं काफी सुन्दर लग रहा है और साथ ही इतना सारा हमें space मिल जाता है अच्छे से चीजों को organize करने के लिए so friend ये था मेरा आज का वीडियो I hope मेरी वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी आप लोगों के लिए useful होगी अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो पसंद आई हो तो please comment करके जरूर बताना और साथ ही मेरे वीडियो को भी like share कर देना और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं मुझे पहली बार देख रहे हैं तो please मेरे चैनल को भी subscribe कर लेना और साथ ही बेल का भी बटन जरूर प्रस कर देना कि मेरी आने वाली निव वीडियो के अपडेट्स आप तक मिलते रहें तो मिलते हैं फिर नए वीडियो में बाबाई